Student class eight chapter number two का lecture number second. First lecture में हमने शब्दों का वर्गीकरण के बारे में पढ़ा है। थर्ड लेक्चर नंबर टू में अर्थ के आधार पर आगे पढ़ेंगे हम। अर्थ के आधार पर शब्दों के विभिन्न भेद होते हैं। आइए इनमें से कुछ प्रमुख के विषय में जानें। का है पर्यायवाची शब्द, विलोम शब्द, एकार्थी शब्द, अनेकार्थी शब्द, समश्रुति भिन्नार्थक शब्द, वाक्य खंड के लिए एक शब्द। ये आपको पढ़ना भी है और आपको अपनी नोटबुक में ये लिखना है। लिखने हैं। सबसे पहले हम लेते हैं, पढ़ाएँगे आपको पर्यायवाची शब्द। पर्यायवाची शब्द क्या है? जो शब्द एक जैसा अर्थ देते हैं, जो शब्द एक जैसा अर्थ देते हैं वे एक दूसरे के पर्यायवाची कहलाते हैं। इन्हें समानार्थी शब्द भी कहते हैं। इनका दूसरा नाम, पर्यायवाची का दूसरा नाम समानार्थी शब्द भी है। इसमें पर्यायवाची शब्द दिए हुए हैं। यहाँ पर आपके पर्यायवाची शब्द दिए हैं अंधकार, अनुपम, अमृत, अर्जुन, अहंकार, अपमान, अनुचर और आकाश, आग, आज्ञा, आभूषण, इंद्र, उन्नति, उद्योग और उद्यान। ये फिफ्टीन जो दिए हैं बेटा, इनके आपको तीन तीन पर्यायवाची अपनी नोटबुक पे करने हैं। तीन तीन पर्यायवाची को अपनी नोटबुक में आपको लिखना है। ये तीन तीन पर्यायवाची शब्द आप अपनी कॉपी में लिखिएगा। इसकी इमेज आपको सेंड की जाएगी। Page number fourteen, page number fourteen में दिया है पर्यायवाची शब्दों का सूक्ष्म अर्थभेद। आप पाएंगे कि पर्यायवाची शब्दों के अर्थ समान होते हैं, फिर भी उनके अर्थ में सूक्ष्म अंतर है। जैसे अमूल्य का अर्थ होता है जिसका कोई मूल्य ना हो, जबकि बहुमूल्य का अर्थ होता है जिसका बहुत मूल्य हो। यद्यपि ये दोनों शब्द पर्यायवाची हैं, किंतु इनके अर्थ में अंतर है। इन दोनों शब्दों के शब्दों में अर्थ के अर्थ में अंतर है। यहाँ कुछ पर्यायवाची शब्द और उनके सूक्ष्म अर्थ भेद दिए गए हैं। ये शब्द दिए हुए हैं, इनके अर्थ भेद दिए गए हैं। जैसे अनुरूप, जैसा, समान रूप रखने वाला, अनुकूल मेल रखने वाला, माफिक। दो दो शब्द दिए हैं और दोनों के ही बेटा इसमें अलग अलग अर्थ दिए हुए हैं। ये आपको अपनी फाइव फाइव शब्द जो दिए हैं, इन पांच शब्दों को, इनके दोनों को, इनके दो दो जो शब्द दिए हैं, दोनों के अलग अलग अर्थ दिए हैं, ये आपको अपनी नोटबुक में करना है। पर्यायवाची लिखेंगे, पर्यायवाची के बाद ये पर्यायवाची शब्द के सूक्ष्म अर्थ भेद भी आपको लिखने हैं। फाइव करने हैं आपको, कितने करने हैं? फाइव करने हैं, अपनी नोटबुक पे करेंगे। खा है विलोम शब्द, पहले का वाला आपने पढ़ा था पर्यायवाची शब्द, खा है आपका विलोम शब्द। एक दूसरे से ठीक उल्टा अर्थ देने वाले शब्द एक दूसरे के विलोम कहलाते हैं। इसका दूसरा नाम है विपरीतार्थक शब्द। विलोम शब्द का दूसरा नाम भी है विपरीतार्थक शब्द। यहाँ पर आपकी शब्द विलोम दिए हुए हैं, शब्द विलोम की आपको इमेज देंगे, आप अपनी नोटबुक पे इनको लिखिएगा। गा है एकार्थिक शब्द। एकार्थी शब्द किसे कहते हैं? एक जैसा अर्थ रखने वाले शब्द एकार्थी शब्द कहलाते हैं, जैसे कमल, क्यारी, सड़क, दुकान, जनवरी, हिंदी, मेज़, पुस्तक आदि। व्यक्तिवाचक संज्ञाएं स्थानों के नाम और अधिकतर जातिवाचक संज्ञाएं एकार्थी होती हैं। ये एकार्थी शब्द के बारे में दिया हुआ है। इसके बाद आता है घा नंबर पर अनेकार्थी शब्द। अनेकार्थी शब्द क्या है? एक से अधिक अर्थ रखने वाले शब्द अनेकार्थी शब्द कहलाते हैं। ये शब्द प्रसंग के अनुसार अलग अलग अर्थ देते हैं। जैसे यशोदा कृष्ण को अंक में लिए हुए थी, राम को एक अंक मिल अधिक मिला। यह नाटक का पहला अंक है। इस पत्रिका का ताज़ा अंक अभी बाज़ार में नहीं आया, उसकी बाँह पर कोई अंक गुदा हुआ है। इन उदाहरणों में अंक शब्द अलग अलग अर्थों में प्रयुक्त है। ये जो सभी वाक्यों में अंक शब्द है, इन सभी अंकों का अलग अलग अर्थ प्रयुक्त है, अतः यह अनेकार्थी शब्द हैं। ये अनेकार्थी आपके शब्द दिए हुए हैं। इस इन शब्दों को भी आपको अपनी फेयर नोटबुक में लिखना है। ये अनेकार्थी शब्द ये आपको बता दिए जाएंगे कौन कौन से आपको अपने कॉपी में करना है। इमेज सेंड की जाएगी और आप अपनी नोटबुक में करिएगा।